एक गांव में दो दोस्त बंटी और संटी रहते थे। दोनों के घर पास-पास थे। दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। गांव वाले दोनों की दोस्ती की चर्चा करते रहते थे। चिंटू को उनकी दोस्ती बिल्कुल भी पसंद ना थी। वह उनकी दोस्ती तोड़ने के अवसर ढूंढता रहता था। एक दिन बंटी ने संटी को आवाज लगाई, आओ दोस्त, मेरे साथ खाना खा लो। पर संटी ने आवाज सुनी नहीं। चिंटू ने इस बात का फायदा उठाया और संटी की आवाज में बंटी को बोला, तुम्हें जो खाना है खाओ, मुझे इससे ज्यादा जरूरी काम करने हैं। बंटी को इस बात का बड़ा बुरा लगा। अगले दिन संटी ने खीर बनाई। वह खाने के लिए बैठा तो उसने बंटी को आवाज लगाई, दोस्त आओ मेरे साथ खाना खाओ। बंटी ने संटी की आवाज सुनी नहीं। चिंटू आज भी पेड़ के पीछे छिपकर उन्हें देख रहा था। तभी चिंटू बंटी की आवाज में बोला, मुझे नहीं खाना है, तुम ही खाओ अपना खाना। संटी को भी बड़ा बुरा लगा। दो दिन के बाद वे दोनों फिर मिले। दोनों की दोस्ती इतनी पक्की थी कि वे खाने की बात को भुलाकर फिर एक साथ खेलने लगे। बातों बातों में दोनों को पता चला कि बंटी ने जब संटी को आवाज लगाई थी तो उसने सुना ही ना था और न ही संटी ने कोई रूखा सा जवाब दिया था। संटी ने भी यही बात बंटी को बताई कि उसने बंटी की आवाज सुनी ही न थी और न ही कोई जवाब दिया था। जरूर कुछ गड़बड़ है, दोनों एक साथ बोले। बंटी गुस्से में बोला, हमको पता लगाना होगा कि दोनों की दोस्ती तोड़ने की कोशिश कौन कर रहा है। संटी ने कहा, ठीक कहा, कोई तो है जो हम दोनों को परेशान करना चाहता है। उनकी बातें छिपकर कोई सुन रहा था। तभी किसी के चुपके से भागने की आवाज आई। दोनों ने देखा, अरे यह तो चिंटू भाग रहा है। संटी ने उसे दौड़कर पकड़ लिया। संटी ने बंटी से कहा, आओ दोस्त इसकी खूब पिटाई करें। चिंटू घबरा गया और माफी मांगने लगा। बंटी ने कहा, सौ उठक बैठक करो और एक हजार बार बोलो, मैं अब किसी को तंग नहीं करूंगा। चिंटू बेचारा क्या करता, अपनी गलती की सजा तो उसे मिलनी ही थी। तीन घंटे तक यही दोहराता रहा, अब मैं किसी को तंग नहीं करूंगा। बंटी और संटी की दोस्ती और पक्की हो गई। अच्छे दोस्त तीसरे के कहने से अपनी दोस्ती खराब होने नहीं देते। तो कैसी लगी ये हमारी कहानी?